प्रोपोगंडे से आप बंदा नहीं गिरा सकते। बंदा गिरेगा अपनी गलती से गिरेगा और अल्लाह की तरफ से गिरेगा, प्रोपोगंडा नहीं गिरा सकता उसको। अगर आप उसकी इस्लाह चाहते हैं तो उसकी इस्लाह करें। ये क्या कर रहे हैं आप? आपके ओलंपिक्स हुए हैं अभी, सिल्वर किसी को याद है किसने लिया? No silver no bronze, you are only remembered when you are number one. तो अगर आपका घर टूट गया, मुल्क टूट गया, ऑर्गेनाइजेशन टूट गई, you are no more discussable. जब तक आप एक हो आप नंबर वन हो। दस साल एक आदमी ने किसी के पास काम किया और उसके ऊपर वाले आदमी ने उसका रिगार्ड नहीं रखा, उसे एक्नॉलेज नहीं किया, उसे रिस्पेक्ट नहीं दी, उसका लिहाज नहीं किया, तो बर्बादी है। नीचे वाले ने तो बड़ी बात है दस साल निकाल लिए हैं, वो तो ऑब्वियसली अब स्विच करने का वक्त आ चुका हुआ है।
क्योंकि आज लोगों का जो नैरेटिव है वो आप यही देखते हैं, वो कहते हैं कि हमें सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है, हमें अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है।
घोड़े की सवारी जो सीवीओ के ऊपर किसी गोरे को भेज दी तीन हजार रुपए की, तो वो क्या इंप्रेशन लेके जाएगा कि नहीं यार ये तो इस तरह के हैं, यहाँ पे तो जो भी होता है उसको ये कर देते हैं, उसको वो कर देते हैं, किसी को उठा के ले जाते हैं, किसी को फलां करते हैं। बट हम अभी भी देखते हैं कि भाई हमारे साथ तो नहीं हुआ ना कुछ भी, लेकिन मैं जनरलाइज ओपिनियन नहीं हूँ सबके लिए, हर किसी का गिला है यहाँ पर रियासत के साथ, हुकूमत के साथ। मेरी नज़र में गैरतमंद आदमी जो है ना, जो एक प्योर ख़ानदानी आदमी जो होगा, वो जब कहीं से भी सिस्टम से आउट होगा ना, वो बहुत एक तमीज़ से एग्जिट लेगा। वो ये येलो जर्नलिज्म जो आजकल चल रहा है, किसी को ब्लैकमेल करना, किसी को चोक करना, ये हिसाब किताब करना, ये तो वैसे ही इस्लामी कवानीन के खिलाफ है।
एक आदमी ने 25 साल काम किया एक शॉप के ऊपर, उसने अच्छा वक्त भी देखा, बुरा वक्त भी देखा, अपने बॉस के लिए उसने रात दिन एक करी, मेहनत करी, अपनी फैमिली को compromise किया, सब कुछ किया, सिंसेरिटी दी, लेकिन बॉस के ऊपर भी तो बनता है ना कि वो बदले में उसको सिंसेरिटी दे, उसको वफा दे, उसका रिगार्ड रखे। ये तो नहीं मिलती हमें माशरे में। आप इसको किस तरह देखते हैं?
देखिए मेरा मेरा इस पर देखिए अरसलान मानना ये है कि जब ऊपर वाला, अब वो ऊपर वाला घर में हो, रियासत में हो, ख़ानदान में हो या ऑर्गेनाइजेशन में हो, जब ऊपर वाला छोटापन दिखाएगा ना, तो वो तो आप समझ लें फसाद अकबर है, समझ लें उस दिन घर नहीं बचेगा। ज़र्फ किसने दिखाना है? ऊपर वाले। सब्र किसने दिखाना है? ऊपर वाले ने। दरगुजर किसने करना है? ऊपर वाले ने। रहम किसने दिखाना है? ऊपर वाले ने। बदमाशियां किसने बर्दाश्त करनी है? ऊपर वाले ने।
तनव्वो किसने बर्दाश्त करना है, एक्सक्लूसिवनेस इंक्लूसिवनेस के इशू किसने बर्दाश्त करना, ऊपर वाले। सारा जो बोझ है ना, दुख दर्द और कर्ब हम का, वो ऊपर वाले। जिस दिन वो पावर एक्सिक्यूट करेगा ना, या वो डंडा तोनेगा किसी को, उस दिन तो आप समझ लें मुरझा जाएंगे फूल सिस्टम। मगर उसका उसकी उसकी हैयत ऐसी होती है कि उसे वहां उसे ऐसे रखा जाता है कि डंडा यूज करने की की नौबत ना आए, रोब क्रिएट रखा जाता है कि ऊपर। लेकिन जिस दिन उसने अजाब शदीद नाजिल करना है वो तो बचेगा ही कोई नहीं। बात ये है कि जब जब हम सिंसेरिटी की बात कर रहे हैं, जब हम निभाने की बात कर रहे हैं, जब वो नीचे वाले ने करना है, ऊपर वाले की तो डिस्कशन ही नहीं हो सकती। ऊपर वाले ने तो करना ही करना है। जिस दिन ऊपर वाला one plus one equals to two के फॉर्मूले पे चलेगा ना, घर तबाह हो जाएगा। जिस दिन ऊपर वाला ये करेगा ना, मैंने इतना दिया तुम इतना दो, बराबरी लाएगा अपने साथ और दूसरे, उस दिन सिस्टम नहीं चल सकते। दस साल एक आदमी ने किसी के पास काम किया और उसके ऊपर वाले आदमी ने उसका रिगार्ड नहीं रखा, उसे एक्नॉलेज नहीं किया, उसे रिस्पेक्ट नहीं दी, उसका लिहाज नहीं किया, तो बर्बादी है। नीचे वाले ने तो बड़ी बात है दस साल निकाल ली है, वो तो ऑब्वियसली अब स्विच करने का वक्त आ चुका हुआ है, उसे स्विच करना पड़ेगा। He has to change his master, he has to change his loyalty, he has to change everything over there. बात तो ये है, असल में जितनी बात हम सिखाते हैं वो नीचे के तबके को कि भाई तूने चलना है, तूने दिखाना है, तूने कमजोरियों के ऊपर सब्र करना है, तूने साथ निभाना है। जिस दिन ऊपर वाले को सिखाना पड़ जाए ना कि भाई तूने निभाना है, तो इसका मतलब है आपका आप बर्बाद हो चुके हैं इस टाइम। ऊपर वाला ऊपर वाली पोजीशन पे आता ही तब है जब वो इतनी बड़ी आइडियोलॉजी, इतना बड़ा सिस्टम, इतनी बड़ी सोच, इतना बड़ा कुर्बानी और इतना बड़ा दिल लेके आता है जिसमें इतने लोगों ने समाना होता है। आप मुल्क का भी यही देख लें, बीस करोड़ लोगों की माँ है ये मुल्क, बाईस तेईस चौबीस करोड़ लोगों की माँ है, यानी इसने अपनी आगोश में चौबीस करोड़ मुख्तलिफ लोगों को पनाह दी हुई है। ठीक है, जब उसने इन चौबीस करोड़ लोगों को गोद में लिया था जिसका नाम पाकिस्तान है, तो उसे पता होना चाहिएगा कि खून भी यही चूसेंगे, ठीक है, दूध भी यही मांगेंगे, ज़मीन के अंदर खंजर कोप के खोदेंगे भी ये, मेरे ऊपर फसल भी यही उगाएंगे। इसने पालना है, मुल्क ने पालना है इन लोगों को, समझ रहे हैं। और ये हमेशा होता है कि जिस दिन कुएं खाली होंगे लोग आगे पीछे चले जाएंगे। जिस लेकिन जो अशराफिया और जो टॉप मैनेजमेंट इसकी बैठी हुई है, जिस दिन उसको ये दर्स देना पड़ जाए ना, और जो देना पड़ता ही है हमेशा, कि आपने इनको, आपने जिस दिन उनको सुधारने की बारी आ गई ना, इसका मतलब है लुट गया खानदान। सो द क्वेश्चन में गलती मेरी नज़र में ये है अरसलान भाई, गलती नहीं है, आपका एक बहुत अच्छा सवाल है कि दस साल तक अगर उसको मिला ही नहीं है तो इसका मतलब है वो घर बर्बाद हो चुका है। आखिरी बात करूंगा, आप अगले सवाल पे चले जाइए। घर नीचे वाले से नहीं, ऊपर वाले के नाम से जाना जाता है, नीचे वाले के काम से बनता है।
जाना ऊपर वाले के नाम से जाता है, बनता नीचे वालों के नाम से।
The last name that's important. The last name of the family that's important.
हाँ, the actual family, the actual name, the actual brand Huzaifa, वो उसका है जिसने शुरुआत की थी। इसके अंदर कहानी में वो बहुत कम होगा, कहानी में लोग होंगे, कहानी के अंदर लोग कम होंगे, कहानी में लोग, लोगों का जिक्र ज्यादा होगा, सिस्टम के अंदर लोगों के प्रोसीजर, उसका नाम, उसका नाम हेडलाइंस में आएगा, शुरुआत के नाम में आएगा, एंडिंग, ज्यादातर कहानी उसी के इर्द गिर्द चलेगी जिसने सिस्टम्स में चलाया होता है।
Lineage का बानी और वो हर जगह हो।
लेकिन जब ये टूटेगा ना, तो ये नहीं कहा जाएगा कि जी अवाम का टूट गया, अवाम का मुल्क टूट गया, अवाम का घर टूट गया, बेटों का घर, बाप का घर टूटा है, मतलब बदनामी उसकी है, बर्बादी उसकी है, बदनामी उसकी है, और तमाशा उसकी इज्जत का लगेगा।
ब्लेम उस पर है सारा फिर। हम्म।
फैमिली तो क्या घर
लेकिन लेकिन ये है कि एक आदमी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बनता है और शुरू में उसको ये लगता है या वो डिफाइन कर लेता है कि सामने वाला जो है वो मफाद परस्त है और वो मुझे यूज़ करेगा।
हाँ,
क्योंकि आज लोगों का जो नैरेटिव है वो आप यही देखते हैं, वो कहते हैं कि हमें सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है, हमें अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो आप उनकी नज़र में मसला है, उनकी एक्सपीरियंस में मसला है, उनकी सोच में मसला है, उनके फहम में मसला है, या फिर आप ये कहते हैं कि उनका स्टैंडर्ड नहीं है,
अगर, अगर तो ये, अ, अरसलान, अगर, अगर तो ये बात बहुत जल्दी पता चल गई है किसी नए आने वाले को, तो फिर भी ये, अ, चलाने वालों का भंड है कि उनकी, जो अभी हम डिस्कस भी कर रहे थे थोड़ी देर पहले, कि कुछ लोग मुंह के गंदे होते हैं, अपनी एक्सटर्नल में, अपने एक्सटर्नल ऑरा में गंदे होते हैं, दिल उनका क्या होता है वो तो बात की थी। तो ये तो बड़े ही निहायत ही बेवकूफ़ लोग हैं और निहायत ही बदलिहाज लोग हैं कि जिन्होंने नए आने वाले आदमी को कंफर्टेबल नहीं कराया और उसको चार पांच साल अगर इस्तेमाल भी करना था और उसको देना कुछ नहीं था और उसकी रूह भी सक कर लेनी थी और उसकी पूरी तवानाई को चूस लेना था, तो कम से कम ज़िबा करने के लिए भी ऐसे आदमी को तीन साल लारा दिया जाता है। अगर उसको छः महीने में पता चल गया कि ये मुझे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली जिन लोगों को ये तमीज़ तक नहीं है कि भाई एक्सटर्नली अपनी प्रेजेंटेशन लोगों के साथ कैसे रखनी है, एक्सटर्नली दूसरे मुल्कों के साथ कैसे रखनी है, और आपके बारे में ये ब्रांडिंग लोग छः महीने के तजर्बे में ले लेते हैं, भाई ये इनके साथ काम नहीं किया जा सकता, तो ये बात सिंसेरिटी की नहीं है, ये बैड प्रेजेंटेशन की है।
ऊपर वाले ने अपने आप को प्रेजेंट नहीं किया ऐसे।
और अब इसे, अब इधर एक नुक्ता आता है हुज़ैर,
नया बंदा इतनी जल्दी जज कैसे कर रहा है? छह महीने में उसको इतनी जल्दी फील कैसे आ गई? ये भी उस नए वाले का इशू हो सकता है।
नहीं आप आ, आ, आप ये समझें कि जो पब्लिक आएगी ना आपके पास, वो इतनी कोई ज्ञान वाली और गहरी नहीं होगी। उनके, उनके और नॉर्मली लोगों के टिपिंग पॉइंट्स एक या दो होते हैं हुज़ैफा।
बिगर पिक्चर नहीं होती ना।
मतलब अगर मैं हूं ना, अगर अभी चले हम लोग तो छोटे लोग हैं, अगर हम आपके साथ किसी से भी जुड़ेंगे तो हम तो बैठने से, हम तो बैठ के ही चले जाएंगे, मतलब हम बैठेंगे नहीं।
एग्जैक्टली ऐसे ही होते हैं।
अगर हम बैठेंगे कहीं पर तो हमारा तो जजमेंट
बंदा बहुत इनसिक्योर होता है शुरू के अंदर, बहुत जल्दी इनसिक्योर हो जाता है।
डेफिनेटली कराया
नॉर्मली लोगों के टिपिंग पॉइंट्स ना छोटी सी बात पे ट्रिगर हो जाते हैं।
Exactly exactly.
तो आपने ये ख्याल रखना होता है कि भाई मैं वो वाली बातें और वो वाले रवैये अभी नहीं दिखाऊंगा जिससे एक जनरल पब्लिक का कोई भी चीज़ ट्रिगर हो सकती है। अगर मैंने अभी आपके साथ भी कोई बात की थी ना, तो ये मैंने पंद्रह सालों के बाद की है। पंद्रह साल बाद मैंने आपको गिला किया इस चीज़ का। मैंने को आपको पहले दिन नहीं कह दिया कि आपने आपके यहाँ से ये मसला आया है।
रीअकरिंग थोड़ी था। रीअकरिंग भी नहीं था।
हाँ, एक रैंडम एक रैंडमली निकल गया, ठीक है।
वंस इन अ ब्लू मून रैंडम
लेकिन जब आप अपनी एक्सटर्नल प्रेजेंटेशन के अंदर ही ये दिखा रहे हो कि भाई हम तो तुनेंगे आपको, बदतमीज़ हैं हम, बद अखलाक हैं, बदतहजीब हैं, और हम अब अबे तबे वाले और जिच कर रहे हैं, और छोटी छोटी बातों में इंगेज हो रहे हैं आप एक बच्चे के साथ और एक नए पौधे के साथ, वो उससे यही निकाल लेगा भाई अगर ये इतना बड़ा है तो ये मुझे मार क्यों रहा है।
बहुत स्विच कर।
तो पॉइंट ये, ये बात सिंसेरिटी तक तो अरसलान भाई जाएगी नहीं। ये तो अखलाक, सिंसेरिटी बिल्ड होने से पहले भी अखलाक पहला बॉक्स ऑफिस है जहाँ पे ट्रांजिट होगा, जहाँ पे टैक्स पे किया जाएगा, जहाँ वीज़ा दिखाया जाएगा, जहाँ पासपोर्ट दिखाया जाएगा, वो अखलाक का है। आपने अखलाक की महफिल के अंदर ही अखलाकी पासपोर्ट, अखलाकी एग्जिट के ऊपर ही आपने बंदे के साथ हालात ख़राब कर लें, तो आगे की लॉन्ग टर्म पे कि वो चेक करे कि यार मैंने अपना फुल दे दूं, ये तो कहानी वहाँ तक पहुंचेगी नहीं मेरी नज़र के अंदर, ये पहले ही उड़ जाएगा। यहाँ मेरा एक मुद्दा ये है कि कुछ लोग होते हैं इस तरह के कि वो अपना नहीं उनको आता करना, लेकिन दिल के बहुत अच्छे होते हैं। इधर कुछ लोग होंगे जिन्हें अपनी फर्स्ट प्रेजेंटेशन देने की तमीज़ नहीं होती, ठीक है। आप कहीं पर भी जाएं, आप किसी गांव में चले जाएं, आप किसी कंपनी में चले जाएं, उनको अपना फर्स्ट इंप्रेशन क्रिएट नहीं करना आता। मतलब आपसे मिलेंगे ज़रा, और जी की हाल है ਤੁਹਾਡੇ, तबीयत ठीक है ਤੁਹਾਡੀ, तो बंदा उसमें कहेगा ये बात स्वीटली भी हो सकती थी, अब यहाँ पे मसला ये है कि हो सकता है वो अंदर से बड़ा बीबा आदमी हो और बहुत ही ज़बरदस्त सिस्टम हो वो।
नीयत अच्छी होगी उसके अंदर से।
मतलब आप पाकिस्तान में अगर एंटर हो रहे हैं और आपका पहला एक्सपीरियंस एयरपोर्ट के ऊपर ख़राब हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मुल्क भी ख़राब है। जो आपके साथ क्लियरिंग के अंदर हुआ है या जो आपका इमिग्रेशन हुआ है उससे आप मुल्क का नहीं कराएं, लेकिन समझना आपने यही है भैया कि पहला इंप्रेशन वहीं से जा रहा होगा कि भैया ये तो आने वालों के साथ यहाँ पर ये हो रही है तो आगे भी यही होगा। आपने तीन तीन, आपने घोड़े घोड़े की सवारी जो सीढ़ियों के ऊपर किसी घोड़े को भेज दी तीन हज़ार रुपये की और पता नहीं पाँच हज़ार की, तो वो क्या इंप्रेशन लेके जाएगा कि नहीं यार ये तो इस तरह के हैं। लेकिन यहाँ मैं एक ज़रूर बात कहूँगा, कभी कभी कोयले की कान में ही हीरो होता है।
तो शेख बात ये, सॉरी,
नॉर बस आखिरी बात, होता कोयले की कान में ही है अरसलान भाई, लेकिन इतना सब्र नॉर्मली 90% के, मैंने यार मैं परसेंटेज तो नहीं दूंगा ऐसे जिससे
हम्म,
परसेंटेज फिर आपका सैंपल साइज
परसेंटेज देते हुए, नहीं नहीं मैं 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 मेरा
एग्जैक्टली मैं इसी पॉइंट पे आ रहा था।
अक्सर लोग आप कहें 90% ना कहें, अक्सर लोग इतना सब्र दिखाएंगे नहीं आपको।
तो अगर एक आदमी सब्र नहीं दिखा रहा और उसकी कैपेसिटी नहीं है कि वो इतना ज़्यादा सब्र करे, उसके साथ और दूसरी नीड्स जुड़ी हुई हैं, और वो मुल्क छोड़ के जाता है, वो ऑर्गेनाइजेशन छोड़ के जाता है, क्योंकि उसने चलाना है सिस्टम, अपने इर्द गिर्द के लोग चलाना है, अपना पेट उसने पालना है, तो आप
हाँ हाँ
अगर वो
उसको, तो आप उसको क्या नाम देंगे? आप उसको बोलेंगे कि वो मुझसे रिलेट नहीं कर सका, वो गद्दारी कर गया, वो छोड़ के चला गया, क्योंकि उसकी नज़र में तो वो जेन्युइन इशू है।
नहीं, मैं इसको ऐसे नहीं लूंगा। देखें, अल्लाह ताला ने कलेजे और जिगर और सीनों के साइजेस के ऊपर स्पिरिचुअल कलेजे, स्पिरिचुअल जिगर और स्पिरिचुअल परसीवेरेंस को ना इस आयत में कहा है कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह ने वुसअत के अंदर एक बाकायदा तफावुत रखा है, एक स्टेशंस रखे। हर बंदे को जो है ना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु के ईमान पर क़यास नहीं कर सकते। अल्लाह कुरान में ये भी फरमाता है फ़त्तकुल्लाह मस्ततातुम, कि कैपेसिटी के मुताबिक तुमने ईमान की परफॉर्मेंसेस दिखानी है तकवे की। तो जब कैपेसिटी को शरीयत अकाउंट में लेता है तो अगर एक इंसान की कैपेसिटी ऑफ परफॉर्मेंस नहीं है, कैपेसिटी ऑफ ऑफ प्रोडक्टिविटी नहीं है, हम ये नहीं कह सकते कि वो मुनाफिक है, वो इनसिंसियर है या वो नहीं है। उसका मतलब हमें ये मानना पड़ेगा सोसाइटी में हर किसी का कलेजा उतना बड़ा नहीं होता, लेकिन जितना इसमें होता है उतने में वो सिंसेरिटी दे सकता है। तो अगर ये फिर क्वेश्चन क्या था,
मेरा सवाल ये था कि उसकी जेन्युइन नीड्स भी हो सकती हैं,
अगर उसकी वो जेन्युइन नीड्स जो है, अच्छा जेन्युइन नीड्स भी हो सकती,
यानी कि अगर वो छोड़ के चला भी गया।
हम उसको ये नहीं कहेंगे कि ये गद्दारी है, ये बेवफाई है। कभी कभी मजबूरियां भी इंसान को ले जाती हैं, लेकिन सब मजबूर, मैं इस पे
अगर वो फ्रंट पे गोल्डन हैंडशेक वाला एलिमेंट रखता है और निकल जाता है।
भाई मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि कभी कभी you just have to take a golden handshake and take an exit, मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ, इसको हम गद्दारी बेवफाई नहीं कह सकते। बात यह है ज़िंदगी में कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी मकाम पर हालात की स्टेबिलिटी के अंदर भी और इंस्टेबिलिटी में भी देयर कम्स अ पॉइंट जहां आप किसी एक को चूज करते हो। चलो आप यहाँ से चले जाओ, मजबूरी थी, आपकी ज़रूरत थी, कहीं और से एक ना एक टाइम पर आपने किसी के साथ ऐसा वक्त लगाना पड़ता है जहां आप उसे चूज करते हो कि यार मैं इसको दूंगा अपना आप, मैं अपनी दिलो जान इसको दूंगा, मैं चाहे हालात जितने भी ख़राब क्यों ना। अब एक इंसान की पर्सनालिटी ऐसी है कि वो कहता नहीं मैं सारी ज़िंदगी जंपे लगाता रहूँ, मैं सारी ज़िंदगी स्विच फ्लिप ही करता रहूँ। ये साइकोलॉजी भी अरसलान भाई मेरे ख्याल से ना इवेंचुअली दस बारह पंद्रह सालों के बाद ना आ, हम ये कहेंगे कैलिबर अचीव नहीं कर सकेगी वो।
चलें, मार्केट के अंदर जो ये नैरेटिव है कि एक आदमी को अपॉर्चुनिटी अवेल करनी चाहिए और वो फ्लिप फ्लॉप इसी बेस के ऊपर करता है कि मुझे जहां अपॉर्चुनिटी दिखेगी मैं जाऊंगा।
भाई देखें, छोटी परसेंटेजेस और छोटे वक्तों में और शुरुआत के वक्तों में तो हम इसको नहीं कंडेम करेंगे, बट कहीं तो आप एक टाइम पर चूज करके स्टेबिलिटी, आप, आप उन ये ये शायरियाँ सारी कहाँ जाएंगी? तेज़ हवाओं में दिए जलाना, आग के दरिया में ये कहाँ पे होता है फिर? आग का दरिया तो आएगा नहीं, उसमें फ्लिप कर लेना, तेज़ हवाएं तो चलनी नहीं होंगी, उसमें दिया स्विच कर लेना। ये कुछ लेवल्स तक तो एक्सेप्टेबल होंगी, हम इसको नहीं कहेंगे कि ये आदमी छोटा आदमी है, ये आदमी इनसिंसियर, लेकिन एक लेवल के ऊपर, एक लेवल के ऊपर तरक्की के लैडर पे, डेवलपमेंट के लैडर के ऊपर इतनी फ्लिपिंग हो ही नहीं सकती। वहां पर इतना मोटा पत्थर आएगा आगे, जहां पर आपको हुआ ना खंदक की जंग के अंदर जब खोद रहे थे खोद रहे थे, एक आ गई वहां पर, एक पत्थर ऐसे आ गया, एक चट्टान आ गई वहां पर, जहां पर नॉर्मली वो पत्थर नहीं टूटना था, वहां सब्र दिखाना था, वहां मार खानी थी। तो मुनाफिकीन ने वहीं तो वहां पे वहीं पे जुमले कस दिए कि ये फारस फारस के कंगन फतह करने की बातें करते हैं, इनके पास खुदाई करने का सामान औजार नहीं है।
या सही है,
तो you have, ठीक है, आप आप फ्लिपिंग करें, आप मनूवर्स करें, आप अपनी दिमाग चलाएं, आप सर्वाइवल की एक लेवल पर you have to go to a dungeon,
exactly.
आपको वो कैद तो लेनी पड़ेगी ना किसी दिन।
हम्म
यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहली बारी तो फ्लिप कर दिया ना आगे पीछे आगे, लेकिन जब उन्होंने पूरा पैंतरा बना के किया, ही वेंट फॉर द
यानी कि आपकी बात मैं कुरान में एक आयत है, अल्लाह ने जितने भी नबी भेजे, अम हसिब अल्लज़ीना यामलूना सय्यिआति यस्बिकूना सा मा यहकुमून, या फिर उससे पहले जो अल्लाह ताला ने हमने जितनी भी अंबिया की स्टोरी पढ़ी है और सारी आजमाइशें उन्हीं के ऊपर आई हैं और हर किसी पर आई है। तो आप ये कह रहे हैं, अगर मैं आपकी बात का समअप करूं, विक्ट्री, सक्सेस, कॉन्कर, इसके साथ सब्र, ज़र्फ और कैद और ये सारे अल्फाज जुड़े हुए हैं।
भाई देखें, एक लेवल तक मनूवर्स चलेंगे, एक लेवल तक स्ट्रेटजी चलती है, एक लेवल तक आपका जो है ना आर्ट ऑफ वॉर चल रहा होता है, मगर एक लेवल के ऊपर चट्टान इतनी मोटी आएगी ज़िंदगी के अंदर, आपको चूज़ करना पड़ता है। और असल मुश्किलात वहीं चूज़ करने में होती है जहाँ रास्ता नहीं दिख रहा होता। उन्हीं ये आप कहें मैं एंड तक जो है मुझे सारी बत्ती, मुझे पूरा रास्ता दिख रहा हो, I can see everything, ये नहीं हो सकता। You will, I am coming to you, you will come to those zones.
हम्म
आप उस जोन्स में आएंगे जहाँ रास्ता नहीं होगा, जहाँ सपोर्ट नहीं होगी, जहाँ तन्हाइयाँ होंगी, आगे नहीं सुन रहे होंगे, जालिम बैठे हुए होंगे।
और जहां वो फ्लिप फ्लॉप करेगा वहां पर भी ये चीज़ आएगी।
नहीं चले फ्लिपिंग से वो इधर
फ्लिप फ्लॉप आप जो ना मनूवर्स अच्छा लफ्ज़ है फ्लिप फ्लॉपिंग एक नेगेटिव कॉनोटेशन
नहीं, कभी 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 देखें,
ठीक है, आप नेगेटिवली समझ चले, स्विचिंग कह लें आप, आप कह लें भाई मुझे ये फील आई है यहाँ पर मैं इस आदमी के साथ सही नहीं, ठीक है आप वो कर, लेकिन अब मैं, अब मैं जैसे कुछ लोगों को जानता हूँ, ठीक है, अगर उनकी मेरे साथ नहीं चली कोई मसला नहीं, तो मैं देखना चाहूँगा क्या उनकी हर किसी के साथ ही नहीं चली।
मनूवर्स कह लें स्ट्रेटजी कह लें।
तो मैं ऐसे शख्स को जानता हूँ जिसका काम ही हर जगह तीन महीने लगाना है, फिर स्विच, फिर तीन महीने लगाना स्विच। अब वो आज तक दस सालों के बाद तक कोई बारह ऑर्गेनाइजेशंस बदल चुका होगा।
सेटल नहीं हुआ वो।
अभी भी मैं यही देख रहा हूँ, हर बार हर कोई छः महीने के बाद सामने एक चीज़ आती है, एक नया नाम, एक नई इंस्टीट्यूशन, एक नई तंजीम, एक नई तारीख, और फिर वो काम कर रहा है। तो भाई आदमी उसको देख के बोलेगा तो सही ना यार कि चलो ये शुरुआत के साथ, मैं शुरुआत के अंदर मैंने दो हज़ार बारह में स्विच नहीं किया, ठीक है, उसके बाद से हम लेके फिर मैंने अपनी अप्रोच को अंदर हिसाब किताब में कितना कोई, but there came a time and it got stable. इंतज़ार किया, फिर हमने लगे रहे, हम मेहनत करते रहे, मारे खाते रहे, नहीं कोई कुछ ही नहीं था, सपोर्ट ही नहीं था, इतनी नेगेटिविटी। वो वक्त तो हर किसी ने काटना है ना। अच्छा, जिगर कलेजा, बातें बड़ी और वोकल हैवी और वो दर्द, वो ये आता ही तब है जब उसने, मैं तो इसकी बात कर रहा हूँ कि एक आदमी कहीं ना कहीं, चलें इसको आप ऐसे ले लें, अगर जन्नत तक का रास्ता अल्लाह दिखा दे, हुँ? सब कुछ बता दे, और कुछ जोन्स कहीं ना कहीं तो इखलास इसी चीज़ का नाम है ना, कमिटमेंट इसी चीज़ का नाम है कि भाई अल्लाह मुझे दिख नहीं रहा, मैं तेरे साथ खड़ा हूँ, इस उम्मीद के साथ कि मुझे पता है कि तू रास्ता खोलेगा।
सही है, एग्जैक्टली।
अल्लाह अपने साइंस से दिखाता है अपने बंदे को, अपने सिंसियर
वो तो
तो आप भी अगर किसी इंसान के साथ अपनी पूरी ज़िंदगी लगाना जा रहे हैं तो आप उस घोड़े के ऊपर इसी बेसिस के ऊपर बेट प्लेस कर रहे होते हैं ना कि यार इतने परसेंटेज मुझे फील है कि ये घोड़ा ग्रो कर जाएगा, ये जीत जाएगा, उम्मीद है ये बदल जाएगा।
बंदे को साइंस दिखाता है।
हंड्रेड भाई आपको एक जगह पे नाइन्टी परसेंट बंदा समझ नहीं आ रहा, नाइन्टी परसेंट सिस्टम नहीं समझ रहा, ठीक है आप फ्लिप करें वहां से। अब आइए सिचुएशन सिक्सटी फिफ्टी फोर्टी की, फोर्टी फिफ्टी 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 की, जहां आपको लग रहा है भाई पचास फीसद इस इंसान के साथ मैं चल सकता हूँ, पचास फीसद मुझे मेरा तजर्बा बता रहा है कि ये आदमी मेरे साथ रिलेट नहीं कर रहा, मेरी टेली नहीं होगी इसके साथ, मैं चैलेंज हो जाऊंगा, या ये मुझे ग्रो नहीं करने देगा, या ये हसद करेगा मेरे साथ, ये मुझे दबाएगा, ना there is a risk in it. जो चीज़ लोगों को शायद कंट्री में भी फील होता है कि भाई मैं यहाँ पे क्यों टिकूँ, यहाँ पे तो जो भी होता है उसको ये कर देते हैं, उसको वो कर देते हैं, किसी को उठा के ले जाते हैं, किसी को फलां करते हैं। बट हम अभी भी देखते हैं कि भाई हमारे साथ तो नहीं हुआ ना कुछ भी, लेकिन मैं जनरलाइज ओपिनियन नहीं हूँ सबके लिए, हर किसी का गिला है यहाँ पर रियासत के साथ, हुकूमत के साथ, लेकिन जो लोग बैठ के देख रहे हैं कि भाई अभी तक हमने ये चीज़ नहीं होती हुई देखी इस एलिमेंट में, ना अपने साथ ना किसी और के, ना अपने जाने, तो you still think, ठीक है। और एक जगह पे आपको दिखता भी अपॉर्चुनिटी भी है, ग्रोथ भी है और मसले भी हैं। तो मैं अभी भी कहता हूँ स्विच कर लें, लेकिन कहीं ना कहीं तो देना पड़ेगा ना आपको। मेरा असल स्ट्रेस इसके ऊपर है, जिंदगी में किसी को तो दिल देना पड़ेगा ना। अब एक आदमी दिल देने की फितरत से ही आरी हो गया है, और उसकी ज़िंदगी का वतीरा ही यही है कि भाई जहाँ मुझे थोड़ी सी बात बुरी लगेगी, जहाँ मेरे नफ्स के ख़िलाफ़ जाएगी, या मुझे फाइनेंशियल सिक्योरिटी आएगी, या मुझे इस तरह की फीलिंग आएगी कि भाई यहाँ मुझे कोई फ्यूचर नहीं दिख रहा, मैं फ़ौरन छाल ला रहा हूँ उत्थे। इन्हूं तुसी की कहोगे?
यानी कि सिंसेरिटी बहुत कुछ डिमांड करती है फिर अगर आपने सेटल होना है।
सिंसेरिटी सबसे बड़ी चीज़ डिमांड ये करती है कि बैठा रहे, दुआ मांगता रहे।
अच्छा बुरा,
अल्लाह भी यही कहता ना, मांगता रहे दुआ। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में बैठ के क्या करें, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह कह, कह रहे हैं कर दे रहो तुसी, असी सुन लांगे। तो ये इसको तो हम कहते हैं ना कि उनकी कमिटमेंट ही थी ना कि उन्होंने कहा भाई मुझे उम्मीद है मछली के पेट, पेट में जो लेके गया वो निकालेगा भी वहां से। तो यही चीज़ इंसानों के साथ इंसानों को कोरिलेट कराती है कि भाई मैं अपनी ज़िंदगी इनको इसलिए दान कर रहा हूँ, मुझे उम्मीद है एक दिन वो पहलू बदल जाएगा जिसकी वजह से मेरी इनकी बन नहीं सकती।
अगर चलें अब इसको मैं थोड़ा सा, मेरा सवाल ये है कि अगर एक और
लेकिन वो जो दिल ही नहीं लाया, जो दिल ही नहीं, बात तो उस पर आनी चाहिए ना अरसलान भाई, जिनके दिल ही नहीं है, ना देने वाले हैं ना लेने वाले हैं। एक पार्टी वो जो किसी की मोहब्बत ही कबूल नहीं करती और एक पार्टी वो जो किसी को मोहब्बत ही नहीं देती, इस पर बात होनी चाहिए ना।
तो फिर बहुत ही कोल्ड
मैं उसी पे मैं उसी पे आ रहा हूँ।
ये मुनाफ्कत कहाँ जाएगी कि भाईजान आप कुछ भी कर लो, ना उसने लेना है ना उसने देना है।
हाँ एग्जैक्टली, मेरा सवाल यही था कि अब एक एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप सिंसेरिटी के लिहाज से आप क्या समझते हैं कितने लोगों को किस तरह आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? आपको बहुत सारे गद्दार मिलेंगे लेकिन आपके साथ काम कर रहे होंगे, दिल में कुछ होगा, मुंह पे कुछ होगा, अंदर कुछ होगा, बाहर कुछ होगा, लेकिन वो सिंसेरिटी दिखा रहे होंगे।
सर अगर मैं तो ये समझता हूँ कि अगर इबलीस की कौम भी आ जाए ना, एक अच्छा मैनेजमेंट मैनेजर जो है ना उसको भी चला लेगा। आप ये समझते हैं जितनी कमिटमेंट आपको दी जा रही है उतना आप बिहेवियरल साइकोलॉजी उसके साथ उतनी रखेंगे। आपने उसको उस लेवल पर लेके नहीं आना जहां आपके इमोशंस इन्वॉल्व हो जाएंगे। जिस इंसान ने आपको नहीं देना तो आप उसको उसी लेवल पे रखेंगे ना जिस लेवल पे आपको, तो आपकी कमजोरी थी तो आप ऊपर ले आए ना उसको।
लेयर्स होंगी, आप कह रहे हैं कि
अब आप मुझे बताएं ये लोग क्यों नाअहल को ऊपर लेके आए? एक आदमी गले फाड़ फाड़ के चीख रहा है अपने बड़ों के आगे, या किसी भी, या कौम के बड़ों के आगे, या सिस्टम के बड़ों के आगे, या ऑर्गेनाइजेशंस के बड़ों के आगे, या घर के बड़ों के आगे कि भैया मैं सीना चीर के गला काट सकता हूँ आपके लिए। तो आप सोचें कितना ही चोक करने वाला निज़ाम होगा और कितना ही मनफी निज़ाम होगा जहां पर उसे चीखना पड़ रहा है अपना इखलास दिखाने के लिए, अगरचे उनके पास कोई जज करने का क्राइटेरिया नहीं है कि यार ये जेन्युइन लोग हैं, इसे ऊपर लाना चाहिए, इसे ट्रेन करना चाहिए, इसे दिल देना चाहिए, इसे प्यार करना चाहिए, निभाएगा आगे से। तो सिस्टम का फिर फेलियर है कि अगर उसने ना अहल को ऊपर बुला लिया है तो ये तो सिस्टम का फेलियर है, ये बड़े का फेलियर है कि उसे पता ही नहीं है किसको ऊपर लाना है किसको नीचे रखना है।
मार्किंग सही
एक आदमी है जो सिस्टम में बैठ के बुराइयां करता है, गिले करता है, हिसाब किताब करता है, उसको बुला के पूछे तो सही ना एक दफा, बेटा तुझे क्या मसला है हमारे साथ। सूबा भी गिला कर रहा है अगर रियासत, तो पूछे ना उससे, भाई क्या गिला है तुझे हमारे से, क्या मसला है।
जो मेन लीडरशिप वो माइक्रो लीडरशिप को बुलाएगा।
बुलाएगी, उससे टेबल टॉक्स करेगी, पूछेगी भाई जेन्युइन इशू है या ये फसाद करना चाहते हैं। नहीं, आप उससे बात करेंगे ना, मसला वो तो पहले सवाल में ही आ गया ना, अगर ऊपर वाले कोई परवाह नहीं है, ऊपर वाले को कॉन्सिक्वेंसेस की पर, उसको अपने घर टूटने की परवाह नहीं है, तो फिर तो बात ही खत्म हो गई ना। बात तो ये भाई सर, एक रिस्पॉन्सिबल समझदार इंसान चाहता है कि कायनात चले, ठीक है, और उसमें मैं सुनूंगा, और जो बदलने वाली चीज़ें बदलूंगा, और जो देने वाली चीज़ें मैं दूंगा। अब बात तो यहाँ पर ये आ रही है भाईजान, और असल कहानी तो उसी की ना कि वो उठा के लाएगा बंदों को। देखें, गद्दारी बेवफाई के दरवाजे तब खुलते हैं जब आठ लोग कहीं जमा होते हैं, जहां यूनिफिकेशंस होती हैं, जहां यूनियन बनती है, और उनका एक लीडर होता है जो उन्हें इकट्ठा करता है, वहीं गद्दारी होती है। इंडिविजुअलिज्म और इनफरादियत के शिकार वाले माशरों के अंदर तो गद्दारी हो नहीं सकती, क्योंकि उसने भाई ये आप इस बात को मानते हैं कि वो वो इदारा या वो सिस्टम या वो माशरा जहां पर इज्तिमाइयत नाम की चीज़ नहीं है तो ऐनुल फसाद है, ये मानते हैं आप?
बिल्कुल ऐसे ही है,
ऐन फसादी हैं ये पूरे पूछे जी इस इलाके में कितने लोग हैं? दस हजार लोग थे, ये सारे इकट्ठे नहीं, दस हजार के दस हजार इनफरादियत के शिकार हैं, तो इसका मतलब है तो सोसाइटी नहीं बन सकी। मैं बात कर रहा हूँ कि एक जगह के ऊपर लोग जमा ही नहीं होते, ये तो ऐन फसादी माशरा है, इतना इंडिविजुअलिज्म का शिकार है इनको, ये तो इनका तो लॉ एंड ऑर्डर ही नहीं हो सकता ना, वो किसी जगह पे इकट्ठे नहीं हो सकते जहाँ इकट्ठे होने की जरूरत है। ये सारे मसाइल कमिटमेंट, सिंसेरिटी, वफादारी, दिल लगी, दिल देना, दिल लेने की बात आती है जहाँ कोई चार लोग जमा हो चुके, वो किसी ऑर्डर में एक सोच के तहत इकट्ठा हुए हैं। अब इश्यूज, तब वहां इशू है सिंसेरिटी का, वहां ये इशू ही नहीं है, वहां ये इशू ही नहीं है जहां पर कोई आया ही नहीं सामने, जहाँ यहाँ तो हम तीन बैठे हुए हैं ना, और मुझे बड़ा माना जा रहा है और मैं मैंने सबको यहाँ पे घर में जमा किया, तो तब बात शुरू होती है कि उसका पहला एसेंशियल ऑर्डर ही ये होता है कि भाई सब मैंने बर्दाश्त करना है, अगर मैंने इस घर को इकट्ठा रखना है तो मैंने बर्दाश्त करना है सब।
जहाँ इनफरादियत है पूरी। हम्म।
मीन वाइल उसमें एक पूरा स्किल सेट चाहिए, एक साइंस चाहिए कि मैं इनको कैसे चलाऊं कि ये जुड़ के मेरे बताए हुए उस रास्ते पे पहुंच जाएं कहीं पे, और उसके बीच के अंदर जो मुझे जख्म लगेंगे उनमें से एक जख्म बेवफाई का भी होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, उसी सवाल पे आते हैं, बेवफाओं को भी चलाने का एक एक लेवल होगा, बेवकूफ़ों को चलाने का एक लेवल होगा, बदतहजीबों को चलाने का एक स्किल होगा, ठीक है, स्ट्रीट स्मार्ट्स को चलाने का एक अलहदा स्किल होगा, मेंटली स्मार्ट चलाने का अलहदा स्किल होगा, जिन लोगों के मुंह अच्छे हैं दिल खराब है उनको चलाने का अलहदा लेवल होगा, जिनके मुंह गंदे हैं और दिल अच्छे हैं उनको चलाने का एक अलहदा लेवल होगा। सो जो इंगेजमेंट टॉप की तरफ से आएगी ना हर किसी के साथ, वो एक एक और लेवल पे होगी। लेकिन पूरे सिस्टम के अंदर ही इनसिंसेरिटी आ जाए कि सिस्टम में सारे वो लोग बैठा दिए आपने हर लेवल पे जो हर चीज को फ्लिपिंग, स्विचिंग और
उसी को ही तरजीह देते हैं।
को देते हैं तो इस, इसका मतलब है भाईजान आपने अपनी, आपने शाह ने जो वजीर खड़े किए वो भी हल्के, उसके नीचे एचओडी की बेंच के नीचे वो भी हल्के, मिडिल मैनेजमेंट भी हल्की, lower middle lower middle management भी हल्की और लोअर स्टाफ भी हल्का, कि जिसको जब कोई बात बुरी लगे, इसे कहते हैं exact disorder and chaos in a system.
वो लेयर उन लेयर्स पे ले आया आप उन लोगों को।
कि भाई आपने किसी लेवल पे वो लोग नहीं रखे जो ऊपर वाले की बुराई नहीं सुनेंगे।
चले मैं मेरा यहाँ पे सवाल है सिंसियर बंदा ऊपर आ गया तो सिंसेरिटी चेक करके सारी लेयर्स क्रॉस करके ऊपर आया आपने उसको कोर का बंदा बनाया आप तब भी उसका Loyalty चेक लेंगे या आप उस बिल्कुल एक ब्लाइंड आया आपने कर लेनी है उससे?
देखें, जब तक इंसान के साथ डिज़ायर्स लगी हुई हैं, ख्वाहिशात लगी हुई हैं, तो मजबूरियां लगी हुई हैं, और जब तक मजबूरी लगी हुई है, चेक इस बात का लिया। देखें, अब साफ बात ही यही है, सात साल के बच्चे की इस्लाम में तरबियत क्यों रखी गई है इस्लाम में, कि उसके खून में इतनी आइडियोलॉजी उतार दो कि जब उसके ऊपर उसकी जान, माल, फैमिली, औलाद सब की कुर्बानी आ रही होगी, उसकी सिंसेरिटी टू अ कॉज कितनी हिलेगी। If you ask me, success के रोड के ऊपर मंजिलों के मकाम तक पहुंचने के लिए इंतज़ार के उस फ़लसफ़े के अंदर वो खंजर और तीरों का जब इंसान मुकाबला करता है, it's all your commitment to your goal, yourself, your God and your vision. वो हिलता ही हिलता है, ऐसा नहीं हो सकता कि वो हिलेगा नहीं। हत्ता इज़ा इस्तयअस अर्रुसुल वज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू जा नसरुल्लाह, ये तो होता ही होता है। बात ये है कि क्या जान देगा नहीं देगा। एक लेवल आ गया है जहाँ पर अब सारे मनूवर, सारी टैक्टिक्स, सारी पॉलिटिकल डोमेन्स एग्जर्ट हो चुकी हैं। अब अपना जो बनाया हुआ ख्वाब है, जो बनाया हुआ घर है, बनाई हुई जो सिस्टम है, उसके लिए कुर्बानी चाहिए, उसे खूनी कुर्बानी चाहिए, देगा ही नहीं देगा।
बात यह है कि आपने कहा कि उसके साथ ख्वाहिशें जुड़ी हुई हैं, जज्बात जुड़े हुए हैं।
तो जब तक ख्वाहिशात जुड़ी हुई हैं, लीडर ने सिर्फ ये चेक लेना होता है कि क्या ये दूसरा लीडर बन चुका है या नहीं।
मेरा एक सवाल ये तो यही चीज़ें लीडर के साथ भी तो जुड़ी हुई हैं,
आग, मैंने तो पहले, मैं आप जब जाएंगे ना उसको जलील करने के लिए, मैं पहले जवाब में podcast के कर चुका हूँ कि जिस दिन लीडर का ही चेक लेना पड़ जाए, बात ही ख़त्म होगी।
मतलब सिस्टम ख़त्म हो गया वहाँ पे, तो इनफिरादियत आ जाएगी फिर।
वो ए, वो ऐन फसाद है कि भाई जिसने जमा किया था वो ही मुनक्कर हो गया है, वो ही वो ही इनसिंसियर हो गया कॉज के साथ।
तो मैं ये कह रहा था कि ऑन what grounds एक आदमी यानी कि ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट हुआ है या मुल्क का एक शहरी है, किन हालात के ऊपर आप उसको बोलेंगे कि यहाँ ही तेरी मजबूरी नहीं थी, यहाँ हम तुझे गद्दार डिफाइन करेंगे, ये जो काम है ना तुम्हारा, ये हम तुम मजबूर नहीं कर सकते।
नहीं, मैंने अभी बताया ना यहाँ पर, मैंने अभी इसी बात को तो बताया यहाँ पर कि अक्सर लोग अगर फाइनेंशियल मजबूरियाँ, हवस, हिर्स, हसद, बुग़्ज़, तकब्बुर, रिलेटिबिलिटी का नहीं होना, एक आदमी मेंटली नार्सिस्टिक है, नार्सिसिस्ट है। कुछ गरीब ऐसे होते हैं, हदीस के अल्फाज हैं, क़यामत के दिन वो लोग जिनसे अल्लाह कलाम नहीं करेगा, पाक नहीं करेगा, उनमें से वही तो आयल उन मुस्तकबिर। गुर्बत में तकब्बुर है उसके अंदर, है कुछ नहीं पल्ले, मगर फिर भी फजूल के अंदर किबर है। तो इस तरह के माइंडसेट का आदमी किसी को हंसता खेलता फलता फूलता बड़ा होता हुआ नहीं देख सकता, चाहे वो कमज़ोर। और मैं अब इस पर भी नुक्ता यही है, कमज़ोरी की हालत में भी कुछ लोगों को बड़े सक्सेसफुल लोगों से, कामयाब लोगों से, पहुँचे हुए लोगों से ना हसद होती है, बुग़्ज़ होती है, जिसको वो कन्वर्ट करते हैं उसकी ज़ाहिरी बिहेवियरल साइकोलॉजी के एरर के अंदर। वो तो मेरा कितना, मैं तो हज़ार होंगे, हमारे से आदमी तो वैसे ही डिफरेंट हैं बहुत लिहाज से, हर आदमी डिफरेंट होता है, लेकिन दलील वो नहीं बनती नहीं है किसी से अलहदा होने की, किसी के कमर में छुरा मारने की दलील उसकी परफॉर्मेंस की गलती नहीं है, वो अंदर छुपा हुआ बुग़्ज़ हसद ही होगा कि मैं इसको गिराऊंगा एंड में।
यानी कि दिल का मसला है, अगर उसने अलग होना है तो।
हाँ हाँ हंड्रेड परसेंट। वरना जो अच्छे लोग होते हैं वो छोड़ते भी हैं तो वो कहते हैं यार यहाँ खाया पिया है, जहाँ खाया पिया है, रोटी पानी जिनके साथ बैठ के किया मैं उनका घर ख़राब नहीं कर सकता। ये गैरतमंद आदमी नहीं करेगा, वो कहेगा ठीक है आप लोग ठीक नहीं थे, मैं जा रहा हूँ।
यानी कि बाप बेटे का मसला है, बाहर वाला बीच में ना बोले, अंदर का मसला अंदर ही रहेगा, घर बनेगा।
हाँ हाँ, मेरी नज़र में गैरतमंद आदमी जो है ना, जो एक प्योर ख़ानदानी आदमी जो होगा, वो जब कहीं से भी सिस्टम से आउट होगा ना, वो बहुत एक तमीज़ से एग्जिट लेगा।
लेकिन
वो बात करे ना करे, वो बहुत, वो तो देखेगा ना कि जब फसाद ही इसमें है मुंह रोकने में, तब बात होगी।
कभी बाहर डिस्कशन
इसकी मिसाल आप देख लेना यार, सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु, मुस्नद अहमद की रिवायत है, जिस जिस पहले बिशप के पास गए आप, सकीफ था वो जेरूसलम का, वो ज़कातें खाता था, बैठ के लोगों का माल खाता था। आपने उसकी लाइफ में जब वो फौत हुआ तो उसको एक्सपोज किया। Sometimes you have to expose a person in in the in in an immediate moment. लेकिन मेरी नज़र में इस्लाम का क्या ये मिजाज हो सकता है कि जहाँ तुम देखो वहीं पर उसको नशर कर दो, उसको ये ये येलो जर्नलिज्म जो आजकल चल रहा है, आपकी वीडियोस बनाई जा रही हैं, आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है। आपको पता है क़यामत के वक्त एक हदीस अल्फाज आते हैं, ला तकुम अस्साअ, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कि ऐसे शुरते नहीं आएंगे। ऐसे शुरते, शुरता कहते हैं अरबी के अंदर ये ऑफिसर्स को, गवर्नमेंट ऑफिसर, ऐसी सिक्योरिटी ऑफिसर्स नहीं आएंगे जो जो अल्लाह के नज़दीक वो मलून होंगे, बहुत ज़्यादा लानत शुदा लोग होंगे, रहमत से अल्लाह की दूर होंगे।
सिक्योरिटी आपकी
तो किसी को ब्लैकमेल करना, किसी को चोक करना, ये हिसाब किताब करना, ये तो वैसे ही इस्लामी कवानीन के ख़िलाफ़ है।
किसी के वीक पॉइंट्स रखना कि ये जब इसको गिराना होगा तो
किसी के भी तो पॉइंट ये ये ऊपर वाला भी कर सकता, ऊपर वाला तो जब करेगा तो फसाद ही फसाद है ना। ये तो control and law and order एक अलहदा चीज़ है। नीचे वाला जब ये करना शुरू करते हैं ना, ये जिसको आप लेके आए हो, हिसाब किताब है, और वो आप कह रहा है कि मैं इसको एक्सपोज करूंगा, मैं ये आदमी आप देख लें, जितने भी बड़े लोग इस दुनिया में आए हैं, जितनी भी सल्तनत, भौंकने वाले चाहे पॉजिटिव में थे या नेगेटिव में थे, उसका बिगाड़ कुछ नहीं सके। प्रोपोगंडे से आप बंदा नहीं गिरा सकते, बंदा गिरेगा अपनी गलती से गिरेगा और अल्लाह की तरफ से गिरेगा, प्रोपोगंडा नहीं गिरा सकता उसको जिसके।
प्रोपागेंडा नेगेट तो करता है।
लेकिन ये उस मतलब ये एक जिस तरह जिस जिस तरह जादू एक पीठ पीछे का वार है ना, ज़ाहरी वार नहीं है, और मुनाफ्कत भी पीठ पीछे का वार है ना, ज़ाहरी वार नहीं है।
मतलब प्रोपागेंडा भी नेगेटिव कॉनोटेशन
इसी तरह से प्रोपोगंडा कैंपेन्स भी किसी के खिलाफ चलाना, ये भी ज़ाहरी वार नहीं है। अगर आप उसकी इस्लाह चाहते हैं तो उसकी इस्लाह करें।
नहीं नहीं हो रही अगर इसलिए के सारे पहलू सारे क्राइटेरिया ट्राई कर चुके हैं।
ये क्या कर रहे हैं आप? उसका एक पहलू सब्र भी है। आपको लगता है आपके माशरे में वो सब्र है? हदीस के अल्फाज हैं आपके सही मुस्लिम के अंदर, अगर ये माल भी लूटता हो, काला हबशी गुला, काला हबशी भी हो, इस तरह की जो उसकी डिटेल दी, अगर वो आपका वो भी, मैं ये नहीं कहता कि आपको दरबार के वो बन जाए बिल्कुल ही, लेकिन still I am telling you, क्या शरीयत के किसी पर्सपेक्टिव में ये नहीं है कि यार सब्र करो, इस बेर समा और अतात दिखानी है आपको।
काला हबशी गुलाम भी मुसल्लत कर दिया जाए और तुम्हें रोज कोड़े मारे।
अब इसके ऊपर कुछ लोग कहेंगे भैया ये हाकिमों के पैरों में बैठ के इन्होंने तागूती निज़ामों को एक्सेप्ट किया, किसी लेवल पे सब्र है या नहीं? या हर लेवल के ऊपर ईंट का जवाब पत्थर से देने की स्ट्रैटेजी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई है?
तो आपके सोशल मीडिया हैंडल्स बहुत आते हैं कि सबर सबर ही सिखा रहे थे आप।
तो फिर तेरह साल क्यों सब्र किया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के के अंदर? पहले दिन ही धावा क्यों नहीं खोल दिया आपने?
ऑडियंस कह रही मक्के का दौर कब खत्म होगा जैसा
मैं मक्की के दौर में इसको मैं मक्के के दौर में इसको लेके नहीं जाना चाह रहा, ना मदनी के दौर में। मैं सीरत की क्रोनोलॉजी से आज के दौर के अटेंड नहीं करूंगा। मैं पॉइंट यहाँ पे कर रहा हूँ, मैं आपसे यहाँ पर कह रहा हूँ कि किसी जगह पर तो ये होगा, किसी जगह पर तो आएगा ना कि नहीं अभी वक्त नहीं है, अभी हौसला दिखाना है, सब्र दिखाना है, we can wait for a better change in some.
जनरेशन जी मदीने का वेट कर रही है
आपको वो दिखता है आज के दौर के अंदर? वो नहीं। आप आप रिजल्ट ओरिएंटेशन के अंदर चाहते हो कि भाई जिस तरीके से आपकी ऐप अपडेट होती है ना, उस तरीके से माशरा भी अपडेट हो जाए।
फास्ट हो गया। फाइनेंसेस भी तेज हो गए, हर चीज़ तेज हो गई, तो सब्र खत्म हो
ऐसे होता नहीं है, ऐसे होता नहीं है। पॉइंट यहाँ पर ये, अगर आपने एग्जिट भी लेना है, ठीक है, तो इसके अंदर ये है कि कभी कभी एग्जिट ऐसा लें कि अल्लाह आपकी जंग लड़ने आ जाए, अल्लाह आपकी जंग लड़ने, अल्लाह दिखाएगा उनको कि उन्होंने एक हीरे की कदर नहीं की। लेकिन
क्या है?
चलें, ये है कि एक बंदा आता है और वो चाहता है कि मैं अपनी सिंसेरिटी प्रूव करूं, मैं मैं चाहता हूं कि मुझे वफा मिले, और ऊपर वाला भी वफा करने वाला है, और वो उसने ज्वाइन किया।
सिंसेरिटी किसी एक टेस्ट से प्रूव नहीं हो सकती।
एग्जैक्टली my point कि आप क्या क्राइटेरिया आप सेट करेंगे उसके लिए।
सिंसेरिटी ए मतलब इसमें नुक्ता है, किसी का इखलास और सिंसेरिटी वो कभी भी सिचुएशनल सिचुएशनल एग्जिबिट से टेस्ट नहीं हो सकती। उसका सबसे बड़ा, उसका बहुत बड़ा एलिमेंट टाइम है।
वक्त लगाना पड़ेगा।
वक्त है, सिचुएशंस हैं, मुख्तलिफ सर्कमस्टेंसेस हैं, उसमें चेक लिया जाएगा उसका। अब इसने क्या किया,
उसका लिए
उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? मतलब अब नफ्स है, उसको मेहनत करनी पड़ेगी, क्या करेगा?
होल्ड करे ना, होल्ड करे।
wait for the right time.
एक है होल्ड करे, एक है साथ खड़ा हो, एक है अटैक करे। मैं लीडरशिप के एस्पेक्ट एस्पेक्ट से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस एस्पेक्ट से बात कर रहा हूँ कि क्राइटेरिया उसका ये, हाँ कॉल तो आएगी, आएगी, क्राइटेरिया उसका ये है, या तो खड़ा रहे, या थर्टी परसेंट स्टैंड दे दे, या हंड्रेड परसेंट की कन्फ्रंटेशन कर ले। तो कितने साहब ऐसे थे जो उसी वक्त आए थे, जंग चल रही थी, ऐसा उन्होंने कहा नमाज का वक्त तो नहीं है मगर लड़ाई हो रही है, चलो इसी में चलो, शहीद हो गए बगैर नमाज पढ़े जन्नत में चले। पॉइंट ये है कि अल्टीमेट सिंसियरिटी तो ये है ना कि इन थिक एंड थिन लड़ेगा आपके साथ,
स्टैंड लेगा, साबित करेगा,
स्टैंड ले, कुछ नहीं भी हो सका तो कम से कम आपके साथ कर्टिसी रखेगा, आपको कंपैशनिज्म दिखाएगा, तन्हाई में कहेगा कि मैं आपके साथ हूँ अगरचे मैं नहीं आगे आ सका, दिल में बुरा जान लेगा कम से कम।
दिल में पूरा जान लेगा।
हसान बिन साबित जो थे रदी अल्लाह अन्हु, वो नहीं जंगों पे जाते थे, वो छुरे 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 नेज़ों से उनका दिल नहीं उनका होता था, लेकिन वो बैक एंड पे तो पता था ना, सिंसियर थे, वो शायरी के तीर चलाते थे, ठीक है, लेकिन he was a part of the system. Crime यही है भाई, उसे दिखाना है भाई मैं खड़ा हूँ, मैं साथ हूँ। अब इसके अंदर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम फेस होगा ना, जो फेस पे भी हुज़ैफ़ा बहुत बोलेगा, वो है कि Loyalty और सिंसेरिटी में एक आदमी आपके साथ खड़ा है, आपके ऑपोजिशन में नहीं खड़ा, मगर काम नहीं करता कुछ।
प्रोडक्टिव नहीं है एज पर एक्सपेक्टेशंस।
क्या Loyalty ये डिमांड करती है, क्या सिंसेरिटी और कमिटमेंट ये डिमांड करती है कि उसके बढ़ते हुए सिस्टम की बढ़ती हुई नौयतों के साथ वो भी अपनी नौयतों के अंदर इर्तिका करेगा, इवॉल्व करेगा, उसकी भूख भी सिस्टम की भूख के साथ बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, और या वो पीछे रहना पसंद करेगा। अब यहाँ पर सबसे बड़ी है कि ऊपर वाले की सिंसेरिटी तो ये होनी चाहिए, ये शायद मुझसे डिसएग्री करेंगे कि भाई मैं तो उन्हें रखूँगा क्योंकि वो मेरे बुरे वक्तों में मेरे साथ था, मैं तो उसे रखूँगा क्योंकि वो मेरे बुरे वक्तों में मेरा साथ था।
नहीं मैं जसारत नहीं करूँगा।
सही है,
ठीक है, आपका मसला है कि अगर आप लोगों के यहाँ एक चीज़ चेंज हो जाती है तो क्या किसी का किया हुआ अच्छा जो है वो भुला दे आदमी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात क्यों कही आ, मारिया किप्ती मारिया किप्तिया के लिए अलैहिर्रहमा कि भाई जब तुम मिस्र फतह करना तो ख्याल रखना मेरा ससुरा मेरे ससुराली हैं वो, अगर हैं वो सारे फ़िरौन फ़िरौन की आल आ रही है वहाँ पर, तो क्यों किप्ती तो सारे फ़िरौनी थे, तो क्यों आपने अल्फाज का रिगार्ड रखना है यार, ज़रा रिगार्ड रखना है ज़रा, क्यों आपने कहा खतीजा रदी अल्लाह अन्हा की दोस्तों को आप गोश्त भिजवाते थे, रिगार्ड रखना है यार, रिगार्ड रखना जिसे कहते हैं, ठीक है।
सही है,
ये एक सिंसेरिटी के साथ एक नया वर्ड भी होना चाहिए, रिगार्ड। भाई हम रिगार्ड रखते हैं कि उन्होंने हमारे साथ बुरे वक्तों में किया था, वो हमारे साथ अच्छे वक्तों में। अल्लाह ने अबू तालिब का रिगार्ड नहीं रखा कि भाई इन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी हेल्प की, सारी ज़िंदगी स्ट्रगल में साथ रहे, तो उनकी जो भी जगह है उस पर मामले को कम किया है वहाँ पर, जो सख्तियाँ उसको कम कर दिया आपने।
हम्म। सही है।
इसी तरीके से जो है साद बिन मुआज़ की जो कंट्रीब्यूशन है इस्लामिक मूवमेंट के लिए, अल्लाह ने रिगार्ड रखा, अर्श ही हिल गया उनकी शहादत के ऊपर।
लेकिन शेख एक एक लेवल तो आएगा ना कि उसको बोलेंगे कि तुम्हारी सिंसेरिटी तुम्हारी प्रोडक्टिविटी के साथ चैलेंज हो रही है।
मसला यहाँ पर यह है कि ये तो बड़े का काम है, ठीक है, तो बड़े ने तो रिगार्ड रखना है, अब उसका टोल आएगा।
सही है।
आप इस बात को मानते हो यार कि अगर बड़ा भी मैथमेटिकल हो जाए two plus two equals to four, और छोटा तो होगा ही होगा क्योंकि उसके पास तो इतने ज़िंदगी के वसाइल ही नहीं है, वो तो वो तो, तो गुर्बत में हमेशा two plus two equals to four कह रहा होगा।
फिर तो वहीं इनफरादियत पे बात आ जाएगी। हाँ।
आप मुझे बताएं वो टिकने का मादा जहाँ के ऊपर कोई वसाइल नहीं होते, कोई रिसोर्स नहीं होता, कोई अंधेरा नहीं होता, कोई बैक नहीं होती, कोई हाथ नहीं होता, वो क्यों करेगा? सब्र लफ्ज़ उस पर बोला जाता है जो खिलाफ तबीयत, खिलाफ आदत, खिलाफ हालात आपके साथ चीज़ हो जाए, जो आपकी कैलकुलेशन से बाहर होगी। <clears throat> बड़े वाले का सब्र ये है, सिस्टम चलाने वालों का सब्र ये होता है भैया कि आपने पावर एक्सिक्यूट नहीं करनी, डंडा नहीं देना, बाहर नहीं निकालना, बर्दाश्त करना है। ये सिस्टम चलाने वालों का सब्र होता है, घर चलाने वालों का सब्र होता है। और नीचे वाले का सब्र ये है कि भाई जो तेरे दिमाग के अंदर भाई कहीं से भी कोई बात आ गई है ना, ग्लोबल मीडिया को देख के वहां से कोई बात आ गई, नफ्स ने कोई वसवसा क्रिएट कर दिया <coughs> या भाई मैंने कुछ देख लिया और मुझे ऐसा लग रहा है बाप ना ऐसा होना चाहिए, उन्होंने ना वेस्टर्न बाप देख लिया, अब अपना देसी बाप समझ नहीं आ रहा।
सही है। सही है।
उन्होंने वेस्टर्न ऑर्गेनाइजेशन के अंदर दो हफ्ते के लिए मौसूफ लंदन चले गए, अब गोट लग रही है सारा सिस्टम। आप क्या चाह रहे हैं कि हम इसको एक दिन में वो बना दें कि गूगल बना दें इसको एक दिन के अंदर। तो अब आप क्या कर रहे हो कि अपनी एवोल्यूशन के साथ जो इनकी एवोल्यूशन नहीं है ना, उसमें कीड़े निकाल रहे हो आप, आप कंपैरिजन में जा रहे हो, रिलेटेबिलिटी इशू आ रहे हैं। तो ये रीजंस आते हैं जिसकी वजह से वो मामला जो है ना उसको हम कहते हैं सब्र कर। तेरा सब्र ये है कि जो तुझे नहीं समझ आ रहा ना, सब्र कर, उस पर वक्त लगा। टू अर्ली टू डिसाइड कि तू एक जालिम के नीचे बैठा हुआ है, टू अर्ली टू डिसाइड कि तू किसी जाबिर के नीचे बैठा है। इवेंचुअली फॉल ऑफ होगा तो उसका भी घर छिन जाएगा, उसका भी घर छिनेगा, उसकी भी शनाख्त का बुरहान होगा, उसकी भी शनाख्त का बुरहान होगा, इनका भी आइडेंटिटी क्राइसिस होगा, उसका भी आइडेंटिटी क्राइसिस होगा, बदनामी ही बदनामी होगी। चीज़ तो बनती नहीं है, बन जाए तो टूट जाए तो बदनामी। इवेंचुअली इस पर लिखने वाले फिर अपना चैप्टर इलेवन फाइल करके केस ही क्लोज कर देंगे ना, आप भी तारीख में कहीं वजूद में होंगे ना। तो जो लोग अपना वजूद रखना चाहते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है उन्हें सब्र करना पड़ेगा, उन्हें दिल लगाना पड़ेगा, उन्हें वहाँ बैठना पड़ेगा, उन्हें बर्दाश्त करना पड़ेगा।
तारीख भी जो सिंसियर होते हैं, जो सिंसेरिटी के साथ होते हैं, सब्र करते हैं, उन्हें याद रखती है फिर।
अभी आप मुझे एक बात बताएं, आपके ओलंपिक्स हुए हैं अभी, सिल्वर किसी को याद है किसने लिया?
ये तो तारीख है, सिल्वर किसी को याद नहीं रहता।
गोल्ड याद रहेगा।
<laughs>
No silver no bronze, you are only remembered when you are number one. तो अगर आपका घर टूट गया, मुल्क टूट गया, ऑर्गेनाइजेशन टूट गई, कंपनी टूट गई, खानदान टूट गया, you are no more discussable. जब तक आप एक हो, आप नंबर वन हो, आप पर किताबें लिखी जाएंगी, आपकी मिसालें दी जाएंगी। जिस दिन ख़त्म उस दिन ख़त्म कि भाई ये बाप की ये औलादें इकट्ठी नहीं रह सकी, कोई कहीं बैठा है, कोई कहीं बैठा है, कोई कहीं बैठा है, मैं कहीं बैठा, that means it's over, legacy ख़त्म हो गई उस आदमी की, वो इकट्ठा नहीं कर सका सब।
घर टूट गया उसका, खत्म हो
उसने मरते मरते भी ये बात बीच नहीं डाला बीच में कि बेटा बना के रखना एक दूसरे को, नहीं,
लेकिन
वो इंडिविजुअलिज्म का शिकार है, वो इंडिविजुअलिज्म का शिकार, वो इंडिविजुअलिज्म का, ये कुछ भी नहीं। असल मद, मदा ही उसकी है जो अज्जा मिलके कुल बन गए। ये सवाल है नसीब का, मैं वहाँ पैदा क्यों हुआ, ये सवाल है नसीब का। मैं इन, वो मेरे साथ क्यों जुड़े, ये सवाल है नसीब का। मैं इसी जगह के ऊपर ही पला बड़ा क्यों, ये नसीब का। ये क्यों नहीं, ये नसीब के सवाल हैं सारे। पहला क्वेश्चन ये आता है नसीब का, यार यहाँ ही क्यों, नंबर वन। नंबर टू, अब पॉइंट यहाँ पर यह है कि जिंदगी फलसफा ही ऊपर किसी का नंबर वन किसी का नंबर टू होने का है। हर लेवल पर भी पूरा नेचुरल बैलेंस जो है वो एक दूसरे को रिप्लेस कर रहा है या एक रिटेन कर रहा है पोजीशन को, यही है। इंसानों के अंदर भी आप देख लें जो थोड़ी सी अपनी सिफात के अंदर, इंसानों के भी आप देख लें जो थोड़ी बहुत भी अपनी सिफात, it's all about being on the top, it's all about being on the top. तो हर रोज़ के अंदर पूरी इकोलॉजिकल बैलेंस के अंदर हर मखलूक में एक घर टूट रहा होगा, एक उससे रिप्लेस कर रहा होगा, एक सुपर सीड कर रहा होगा, एक ओवर उसे ओवरकम कर रहा होगा और एक डोमिनेट कर रहा होगा। आप इस नेचुरल बायोलॉजिकल, जूलॉजिकल और ये जितने भी लॉजिकल हैं, इन सिस्टम्स और पैटर्न्स को डिनाई नहीं कर सकते।
प्रोसेस है,
सितारे भी गिरते हैं, फिर नए सितारे आ जाते होंगे या कोई रिप्लेस, ये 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 चलता रहेगा।
एक लीडरशिप में जाना है, दूसरे में ऊपर।
बात लेगेसी की इसलिए है भाई कि भाई हम सबसे इसके अंदर वो हैं जो कहते हैं यार ये भाड़ में जाए, ये सारा पैटर्न जो भी चल रहा है, मेरी अपनी दो ईंट की होनी चाहिए। मैंने पहले ही कहा था इंडिविजुअलिज्म तो इतना इतना कंडेम करना चाहिए ना, मजमूम है कि भाई वो इंसान जो किसी से जुड़ा नहीं और वो सिस्टम जो इंसानों से जुड़ा नहीं, ये तो यही तो आप देख इवेंचुअली ओवर
क्या हम इंडिविजुअलिज्म को
हाँ प्योर।
वो एक मोमिन बगैर अमीर के नहीं होता, वो साथ नहीं होता वो।
ये बगैर अमीर के दो भी होंगे तो एक बड़ा होगा ना।
हम्म।
लेकिन इवेंचुअली आप देख लें कि इंसानियत की सारी कॉलोनीज का मास्टर इस टाइम पे यूएसए है। आप कुछ भी कर लें, आप रो लें, आप चीख लें, आप किताबों के अंबार लगा लें, आप छोटी मोटी कैंपेन्स चला लें, आप प्रोटेस्ट, आप माने कि इस टाइम के ऊपर ही is it's US is is the super power right now. और वो privileges being the super power के आप देख लें, वो जिधर जो चाहे, वो जिस तरह चाहे वो कर रहा है। अब इसके ऊपर आप अपना इस्लामी सवाल भी उठा लें, भाई क्यों नहीं, क्यों अल्लाह उनको बर्बाद नहीं कर रहा, क्यों नहीं हरिकेन्स भेज रहा, क्यों नहीं? क्योंकि अल्लाह का ऑर्डर, अल्लाह ने जो इस कायनात का ऑर्डर रखा है उसके अंदर एक मेहनत की वैल्यू है, कलेजे की वैल्यू है, compromise की वैल्यू है, सेक्रीफाइस की वैल्यू है, हार्ड वर्क ग्राइंड की वैल्यू है, कुल्लन नुमिद्दु हाउलाई व हाउलाई मिन अताई रब्बी की वैल्यू है। अल्लाह कभी भी किसी का मेहनत को ज़ाया करने वाला नहीं है। लेकिन जो जंग है उसके अंदर अल्लाह ने कहा कि तुम्हें मैं उनके ऊपर एक्स्ट्रा यार्ड है, तुम्हारी कॉलोनी को एक्स्ट्रा यार्ड एज दे दूंगा अगर तुम इन कुंतुम मुमिनीन, अंतुम अल आलाउना इन कुंतुम मुमिनीन, तुम ईमान की शर्तों को पूरा करके ग्राउंड पर आ जाओ, तुम्हें कभी शिकस्त नहीं हो।
हम्म।
इवेंचुअली वो ऊपर है। अब इसके बीच के अंदर युगोस्लाविया एक मुल्क है जो कहता है भाई भाड़ में जाए मुझे फर्क ही नहीं पड़ता। आप मुझे बताएं दुनिया को क्या फर्क पड़ गया अगर ग्रीस जो है वो ईयू की, ईयू के अंदर कमजोर पड़ा, जर्मनी ने उसको सेव किया या जो भी किया, उसके होने से दुनिया को क्या फर्क पड़ा? लेकिन यूके के एग्जिट से ईयू को फर्क पड़ा है। ऐसी बात नहीं है, वो इंपॉर्टेंट आदमी था। और अगर जर्मनी निकलता है ईयू से, सरकार फिर तो चीख निकल जाएगी पूरे ईयू की, क्योंकि it's the Germany that is holding the entire EU right now, European Union. बात यहां पर यह है, सोवियत यूनियन ऑफ रशिया टूट के बिखर बिखर के खत्म हो गया, तो बिखर गया, आजरबाईजान बन गया, उसमें से ताजिकिस्तान बन गया, उसमें चीज़ें तो तो बन गई, चीज़ें तो चलती हैं घट। बात तो एंड के अंदर यही है ना, it's about holding on to something big. इसी ने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को बाहर निकाला था ना कि we believe, believe in something bigger than human beings, हम इंसानों से एक बड़ी आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग हैं। तो अगर आइडियोलॉजिकली वो बंदा इस चीज़ का शिकार हो चुका कि भाड़ में जाए लेगेसी, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, हम किसी बड़े सिस्टम का पार्ट ही नहीं, आप समझ लें इन्हें चूंटियों की तरह कुचल के रख देंगी वो पावर जो अपने इस चैलेंजेस से लड़े कि हाँ हमने जोड़ के रहना है, हाँ हमने बनना है, हाँ हमने कंट्रीब्यूट करना है, हाँ हमने अपनी जिंदगी का एक हिस्सा काट के टैक्स में देना हो या मेहनत में देना हो, हम अपनी स्टेट को या अपने बड़े को देंगे ही देंगे, हाँ हम अपने कबीले के चौधरी को देंगे ही देंगे ये चीज़, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि हम इस सिस्टम के बगैर सर्वाइव करके इनफरादियत में कुछ नहीं कर सकेंगे। जिस दिन एक ऐसा सिस्टम आ गया जो आपसे ज़्यादा इनफरादियत से निकल के इज्तिमाइयत में जुड़ा हुआ, वो आपको डोमिनेट कर लेगा। आप इसको कैसे ख़त्म करोगे? बात लेगेसी की नहीं है, बात एक नेचुरल ऑर्डर की है कि जो जिस जगह के ऊपर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अनटैप्ड एरिया के अंदर, उस अनटैप्ड मार्केट में से लोगों को जमा किया, और उसके बाद वो तैयार हो गए कि वो जब वो जमा जब उस हक के ऊपर हुए, उन्होंने ईंट से ईंट बजा दी दुनिया की, और उन्होंने तीन सुपर पावर्स को डाउन किया within a matter of forty years. तो आप इसको क्यों,
उसके लिए फिर आपसे सलीम जैसा लीडर भी तो चाहिए।
बात यहां पर यह है कि क्या उसके, मैं ये नहीं कहता कंपैरिजन ना लाएं, लीडर सिकंदर आजम निकला ग्रीस से, ठीक है, यूनान से निकला और इंडिया तक अपनी सल्तनत लेके आ गया, अलेक्जेंडर द ग्रेट जिसे कहते हैं, वो भी निकला ना, तो फतूहात तो उसकी भी देख लें कितनी कम है सिकंदर आजम की, किस तरह उसने हर इलाके के अंदर इतने हजारों मुरब, हजारों मुल्कों पर, शहरों पर, इतने लाखों मुरब्बा मील पर उसने हुकूमत की, कैसे जोड़ के रखा उसने, कैसे उस एक आदमी के अंडर एक आदमी भी गद्दारी का, भाई वो चीज थी ना, तो वो वहां पर पली बड़ी होगी ना, वहां चल रही होगी बातें ना कि भाई हमने ये करना, हमने ये करना, हमने ये करना, हमने ये करना। तो उसमें से एक बंदा ऐसा खड़ा हो गया जिसने कहा भाई मैं अचीव करूंगा इसको, मेरे खून के अंदर जो तेज़ है, खून की तेज़ी है ना, वो बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मैं घोड़े घोड़े पे बैठ के इस कोर्ट, रॉयल कोर्ट यार्ड के अंदर एक, एक, एक बादशाह बन के रह जाऊँ, नहीं मैं जाऊंगा, I go for it. तो पॉइंट यहाँ पर ये है भाई, आप अगर किसी चीज़ के साथ जुड़े हुए हो और वो चीज़ बसूदा, ये क्या कहते हैं इसको, बोसीदा हो चुकी है और आप वहाँ पे चोक्ड फील कर रहे हो, आप अभी भी ये समझ लो कि अगर आप एक सिस्टम और यूनिट हो और वहां पे जुल्म सितम चल रहा है, वो घर के अंदर लीडरशिप खराब भी है, निकलना तो आसान ही आसान है, या तो आप किसी और लीडरशिप और और सिस्टम का पार्ट बन जाओ, लेकिन याद रखना किसी ना किसी यूनिट ने किसी ना किसी दूसरे यूनिट पर एक कब्जा करना है, उसको कॉन्कर करना है, उसको गिराना है। ये इंसानियत का नॉर्म है। आप कहो ना इस्लाम इज़ अ बारबेरिक रिलीजन, नहीं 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 नहीं, इस्लाम इस नीड को कभी भी निगेट नहीं करेगा कि इंसानियत जो है वो जाएगी आगे लेके पैगाम को, अपनी आइडियोलॉजी को, अपने कल्चर को, अपने नॉर्म्स को, अपनी वैल्यूज़ को, और सबसे बड़ी बात अल्लाह की बात को, अल्लाह के कानून को। तो निकलना ही निकलना, आप रोक नहीं सकते। वो सलाउद्दीन अयूबी के दौर में उसको मिल गई, वो सारे इकट्ठे हो गए, वो फिर छा गए, उन्होंने जेरूसलम फिर ले लिया अपने कंट्रोल में। तो ये जेरूसलम की भी हिस्ट्री आप देखें तो आता जाता आता जाता रहा, ये कभी एक जगह टिके ही नहीं है कभी। This is the perfect example के लोग आते, ये एक ये एक मॉन्यूमेंट सिटी था, प्लेस था जहां पर पावर को सही स्ट्रक्चराइज किया जाता था कि भाई ये हमारे पास है। तो भाई पॉइंट ये है कि जो कहे मैं मैं दम से घुटा हूँ, जो जिस दिन ये सोच कि हमने एक इज्तिमाई लिहाज से एक पार बनना है, एक नुमाइंदगी बननी है, एक घर बनना है, ये बड़ा है या पर्सनल इंटरेस्ट बड़ा है, ये दोनों जिस दिन टकराएंगे ना, और उसमें से क्या चीज जीतोगी वही आपका मुकद्दर होगा। नेशंस और सिविलाइजेशंस और खानदानों और जागीरों के बीच में आपका स्टेटस क्या है। भाई मैं एक लोन वुल्फ हूँ, कितने पैसे हैं आपके पास? मेरे पास पचास, मैं पचास करोड़ की पार्टी हूँ। अच्छा अकेले हो? अकेला हूँ, ना खानदान है, ना भाई हैं, ना दोस्त हैं, ना कोलीग्स हैं, बस एक इंडिविजुअल आदमी हूँ, एक ही डायरेक्शन में मेहनत की।
इतनी भी तो कर सकते हैं।
हो सकता है एक आदमी को अल्लाह ताला इंडिविजुअल तरक्की दे सकता है, वो उसको करे हिसाब किताब, कहीं ना कहीं कभी ना कभी किसी ना किसी दांत के नीचे तो आएगा ना वो।
और ये वाली जो सोच है ये ना रोमन्स में थी, रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर में ही थी, अरब के अंदर ये चीज़ थी, उन्होंने एक्सेप्ट किया इस चीज़ को, वो फाइंड कर रहे थे, वो सिंसेरिटी थे।
वो इंडिविजुअलिज्म के शिकार थे, ये सारे इकट्ठे थे, ये पावर्स बन गए।
हाँ।
अब पावर जब वहां पहुंच गई तो लड़ रही थी एक दूसरे में। जिस दिन इनमें एहसास बेदार किया किसी बड़े आदमी ने आके, वो खुद वो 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 कंटेस्ट करने आए, कंटेस्टेंट के अंदर उन्होंने तीस सालों के अंदर रिप्लेस कर दिया सब।
हम्म। उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया।
उनको वो तैयार थे अपने इंडिविजुअल इश्यूज को अपनी कलेक्टिव खैर के मुकाबले में करने। उन्होंने सिंसेरिटी दिखाई, कॉज को जानों का नजराना पेश किया, कॉज बड़ा रखा, जात छोटी कर ली।
सो कॉज वर्सेस कॉज जो है वो सिंसेरिटी और सिंसेरिटी इज कॉज, वो उसको ड्राइव करता है, सब्र करता है उसके लिए।
तो हाँ, कॉज कॉज क्या आपका, भाई मैं एक घर बनाना चाहता हूँ, मैं एक अच्छी फैमिली बनाना चाहता हूँ, मैं एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन, ये कॉज है आपका।
हम्म।
अगर आप इससे सिंसियर हो, <coughs> अल्लाह आपको फिर बंदे भी अच्छे देगा।
बार बार हाईलाइट होना, कॉज बार बार मुझे मैं समझता हूँ कॉज जब हाईलाइट नहीं हो रहा होता तो ये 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 एलिमेंट्स
और ये, और यही कॉज जो है वो मैंने फिर नहीं,
एक एलिमेंट ये भी आ जाता है कि जब आप अपनी स्ट्रगल को अपने लोगों के आगे नहीं लाते, जब आप बुरे वक्तों का ज़्यादा, अल्लाह कहता है ना इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, याद दिलाया करो मुसलमानों को, मोमिनीन को, उनकी तारीख याद दिलाया करो, इनको सबक याद दिलाया करो, इनको अल्लाह की बातें याद करो, इनका ईमान बढ़ेगा इससे। एक आदमी जब कुर्बानियों को जिक्र ना करता हो कि स्ट्रगल को, बात यही ना, वो ग्रैंडियोसिटी जो आपके मेंबर्स के दिल के अंदर कहीं कहीं ख़त्म होगी ना, अगर ऊपर वाले ने रीज़न दिया तो नीचे वाले के पास तो पहले रीज़न है छोड़ के भागने का, वो तो तैयार बैठा है, उसकी तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू ये है, डिफ़ॉल्ट वैल्यू है कि हम, और अगर नीचे वाला देना चाहता और ऊपर वाला नहीं दे, दे, दे पा रहा तो ये तो प्योर फरौनियत हो गई ना,
वो तो तैयार है, वो तो वो, वो क्यों, दुनिया बहुत छोटी है उसकी, तबाही, तबाही वही होती है ना,
ये तो प्योर तबाही। फिर तो आप समझ लें कि वो इंतज़ार कर रहे हैं
यानी कि दोनों को सिंसेरिटी के लिए अलाइन होना पड़ेगा एक दूसरे के साथ।
दोनों, उसकी सिंसेरिटी अपने लेवल की है, इसकी उसकी सिंसेरिटी बर्दाश्त की है, वसत की है, पावर एग्जीक्यूट नहीं करने की है और बाप बनने वाली है।
हाँ। हम्म।
इसकी सिंसेरिटी ये है कि ये अगर कहीं से भी डिस्टर्ब, इसको वसवसा आ जाए, इसने वसवसा हैंडल करना है। ये हमेशा याद रखना कि मैंने आपसे रिश्ता कायम क्यों किया था, असल
जो अक्सर हम कहते हैं, अक्सर हम कहते हैं असल असल हम जिस असल पे खड़े हुए हैं,
असल क्या है, असल क्या थी आपकी, और भलके से, और वही लोग असल से गद्दारी और बेवफाई वही करता है जिसकी असल ही खयानत थी
चाहे वो कंट्री हो चाहे
जो असर के साथ सिंसियर ना हो।
उसकी। तो अगर कोई आदमी अपनी असल से हट रहा है ना, तो इसका मतलब है कि यार बड़ी बात है, किसी ने इसकी असल हिला दी है।
उसमें नीचे वाला ऊपर वाला कहीं भी हो सकता है, दोनों हिल सकते हैं।
दोनों हिल सकते हैं, दोनों हिल सकते हैं, यस डेफिनेटली। नहीं, मैं भी अगर उस असल से हटूंगा तो वो आप दिख जाएगा कि वो लोगों को इकट्ठा करके रखना मुश्किल हो जाएगा। जब तक असल कायम है और असल चल रही है, ऊपर की जितनी भी वो हो, आपको बस अपने लोगों को ये समझाना पड़ता है, हम ये इसलिए कर रहे हैं, हम ये इसलिए कर रहे हैं, हम ये इसलिए कर रहे हैं, हम ये इसलिए कर रहे हैं। टीम मीटिंग्स क्यों होती है? मुशावरत इसलिए होती है कि क्लैरिटी और ट्रांसपेरेंसी दिखाई जाती है, हम इसलिए कर रहे हैं, हम अपनी असल पे खड़े हैं, हम उससे हम गद्दारी नहीं की। जिस वजह आप दुनियावी कॉज के मसले के अंदर भी जिस वजह से आपने कंपनी बनाई थी, घर बनाया था, या सिस्टम खोला था, अगर आप अपनी असल से हटेंगे दूसरा खड़ा होकर कह देगा मैं इस वजह से तुम्हारे साथ नहीं जुड़ा था।
जिस पे कॉज
तुम अपनी ओरिजिनल से हट गए हो अपनी। जब वो कहेगा, एक बंदा कहेगा मैं बदले के लिए आया था, अब बदला पैसे में कन्वर्ट हो गया है, तो वो बोलेगा भाई हम तो वो बदला लेने आए थे, तुम ये पैसे के पीछे क्या लग गए? पैसा तो एक मीडियम था, बदला असल थी, या गम असल था, या एहसास दिलाना असल था, सैक्रिफाइस असल थी, तुमने किसी और, तुमने पावर को असल बना लिया, तो तब इख्तलाफात बढ़ेंगे आप।